नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे फ्रेश वाटर जो रिसोर्सेस है उसकी वर्ल्ड में अवेलेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी में प्रॉब्लम जो फेस हो रहे हैं उसका मेन रीजन को डिस्कस करेंगे। ठीक है, ये जो प्रश्न है हमारा यूपीएससी 2023 में जनरल स्टडीज़ पेपर वन में पूछा गया है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि जो फ्रेश वाटर जल है उसकी एक्सेसिबिलिटी और अवेलेबिलिटी दोनों ही संकट हमारा ये वर्ल्ड में दिख रहा है, ऐसा क्यों? रीजन यहाँ पे पूछ रहा है। ठीक है, तो प्रश्न क्लियर हो गया होगा। फ्रेश वाटर की अवेलेबिलिटी, ठीक है, मतलब कहीं पे तो अवेलेबल ही नहीं है फ्रेश वाटर, ये भी हमारी प्रॉब्लम है। और दूसरी हमारी एक्सेसिबिलिटी, फ्रेश वाटर अवेलेबल है लेकिन बहुत सारे जो पॉपुलेशन है उसकी रीचेबिलिटी से बाहर है। दोनों ही प्रॉब्लम से हमारा वर्ल्ड जूझ रहा है। इसके मेन रीजन्स को आपको डिस्कस करना है। वैसे आप देखोगे तो यूएन के जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट के जो गोल सिक्स है, ठीक है, गोल सिक्स है, वो हमारे क्लीन वाटर की एक्सेसिबिलिटी और अवेलेबिलिटी की बात करता है। तो देखो, फ्रेश वाटर वैसे भी हमारे बहुत ही आ, आप बोल सकते हो कि इम्पोर्टेंट हमारी रिसोर्सेस है और लिमिटेड रिसोर्सेस है। क्यों? क्योंकि वैसे अर्थ में 71 परसेंट हमारा अर्थ की सरफेस में वाटर है, फिर भी आप देखोगे आउट ऑफ 71 परसेंट में देखोगे तो केवल 2.7 परसेंट ही जो अर्थ की वाटर है वो हमारी फ्रेश वाटर है। इस पर भी ज़्यादातर आप देखोगे तो आइस कैप्स के रूप में हमारा ग्लेशियर के फॉर्म में हमारे फ्रेश वाटर है। ठीक है, केवल पृथ्वी का point zero point six percent ही हमारे पृथ्वी के वाटर जो है वो हमारे एक्चुअल यूज के लिए अवेलेबल है। ठीक है, और हमारा पॉपुलेशन कितनी है? एट बिलियन पॉपुलेशन। ठीक है, ये तो लोग का है। इसके अलावा ये जो फ्रेश वाटर का यूज करने वाले फॉरेस्ट भी हैं, वन भी है, वाइल्ड लाइफ भी हैं, ठीक है, और प्लस हमारे एट बिलियन पीपल हैं। इन सब के लिए सिर्फ अर्थ में जो पॉइंट सिक्स परसेंट वाटर है वही हमारा उपयोगी है। ठीक है, इसीलिए हमारा फ्रेश वाटर बहुत ही स्कैर्स रिसोर्सेस है, इसकी अवेलेबिलिटी में हमारी प्रॉब्लम हो रही है। तो अवेलेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी में क्या हमारी प्रॉब्लम हो रही है, दोनों के बीच में जो गैप है वो हमारे इंक्रीज हो रही है, इसकी वजह से हमारी वाटर क्राइसिस हो रही है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अवेलेबिलिटी होने में क्या प्रॉब्लम है फ्रेश वाटर का। सबसे मेन रीज़न है यहाँ पे कि जो हमारी पॉपुलेशन की ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से हो रही है। ठीक है, कुछ रीजन हमारी ओवर पॉपुलेटेड रीजन हो जा रही है और ओवर पॉपुलेटेड रीजन होने के कारण वहाँ की जो फ्रेश वाटर जो रिसोर्स है तेज़ी से डिप्लीट कर रही है, चाहे वो ग्राउंड वाटर हो या हमारा सरफेस वाटर हो, बहुत तेज़ी से डिप्लीट कर रही है। और डिप्लीशन की जो दर है वो इतनी तेज़ी है कि जो रेन वाटर है वो उसको फिर से भर नहीं पा रही है, ठीक है। तो गैप जो है सप्लाई और डिमांड में ये हमारी बढ़ती जा रही है ड्यू टू ग्रोइंग पॉपुलेशन। ये हमारी अवेलेबिलिटी ऑफ फ्रेश वाटर को ये रिड्यूस करती है बहुत तेज़ी से ग्रोइंग पॉपुलेशन। ये हमारा पहला रीजन हो गया, ठीक है। दूसरा रीजन है कि फ्रेश वाटर के अवेलेबिलिटी में जो प्रॉब्लम क्रिएट करती है वो हमारी अर्बनाइजेशन और इंडस्ट्रियलाइजेशन। अर्बनाइजेशन इंडस्ट्रियलाइजेशन बहुत कम एरिया में बहुत ज़्यादा पानी का उपयोग करता है, ठीक है। सिटीज़ में कंजप्शन जो वाटर का बहुत ज़्यादा होता है बहुत थोड़े एरिया में, तो वहाँ पे जो अवेलेबल रिसोर्सेस है वाटर है वो हमारा कम पड़ जाते हैं, ठीक है। अवेलेबिलिटी हमारी कम पड़ जाती है, ये भी हमारा दूसरा रीजन हो गया। तीसरा रीजन है अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर के कम होने का कि वाटर पोल्यूशन। अब अर्बन एरिया में आप साफ देख सकते हैं कि जो वहाँ पे सरफेस वाटर है, ठीक है, वहाँ पे जो तालाब देखने को मिलेंगे या रिवर्स वहाँ से जो गुजरती होंगी वो सूटेबल नहीं होते हैं पीने के लिए, ना ही आ, यूज करने के लिए आपको साफ सफाई में भी यूज करने के लिए यूज हो नहीं होती है, इतनी ज़्यादा गंदी होती है, ठीक है। तो वाटर पोल्यूशन भी हमारे वाटर की जो फ्रेश वाटर की अवेलेबिलिटी को रिड्यूस करता है, ये भी हमारा मेन रीजन है। इसके अलावा आप देखोगे क्लाइमेट चेंज की वजह से लो रेनफॉल हो रहा है, ये सीधा सीधा विजुअल दिख रहा है इंडिया में। अभी दो तीन साल से मानसून की जो रेनफॉल है वो बहुत ही ज़्यादा एरिया में बहुत ही कम हो रहे हैं, ठीक है। मतलब larger part of the India आप देखोगे तो लो रेनफॉल हो रहा है मानसून की आ, कमी की वजह से। इसकी वजह से वहाँ पे ड्रॉट जैसे सिचुएशन हो रही है, ठीक है। और इतनी ज़्यादा इंटेंस हमारी जो हीट होंगे उसकी वजह से हाई इवेपोरेशन भी होता है, हाई इवेपोरेशन होगा तो अगेन वाटर की अवेलेबिलिटी हमारी कम हो जाती है। ये भी हमारा अदर रीजन्स हो गया। इसके अलावा वाटर की अवेलेबिलिटी की जो कम करने के क्राइसिस की अदर जो रीजन है अनसस्टेनेबल प्रैक्टिस। कुछ हमारी प्रैक्टिस ऐसी है जो अनसस्टेनेबल है, जैसे कि ग्राउंड वाटर का एक्सट्रैक्शन एक्सट्रैक्शन इतनी तेज़ी से हम करते हैं कि पूरी तरह से ख़त्म हो जाता है, तो ऐसा करने से हमारी जो वाटर की अवेलेबिलिटी है वो हमारी कम हो जाती है, ठीक है। इसके अलावा हम बहुत ज़्यादा यूज करते हैं, इनएफिशिएंट तरीका अपनाते हैं एग्रीकल्चर के लिए, इरिगेशन के लिए, इंडस्ट्रीज़ के लिए, डोमेस्टिक यूज के लिए, ये भी हमारा वाटर की अवेलेबिलिटी को कम करता है, ठीक है। ये हमारी वाटर की अवेलेबिलिटी को कम करने के लिए, क्राइसिस के लिए ये हमारे रीजन रिस्पॉन्सिबल हैं population growth, urbanisation, water pollution, climate change, low rainfall और अनसस्टेनेबल प्रैक्टिस। अब बात करते हैं हमारी एक्सेसिबिलिटी में, फ्रेश वाटर की एक्सेसिबिलिटी में क्या-क्या प्रॉब्लम है। देखो कहीं पे वाटर तो अवेलेबल है लेकिन जो लार्जर पॉपुलेशन है वो हमारा उसको एक्सेस नहीं कर पा रहा है। क्यों? क्योंकि आप देखोगे कि इकोनॉमिक हमारी डिस्पैरिटी है, ठीक है, जैसे स्लम वाले एरिया में, स्लम वाले एरिया में इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पे और वहाँ पे पुअर पीपल हैं, तो वहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी मान लो उस रीजन में है भी तब पर भी एक्सेस नहीं हो पा रहा, ये भी हमारा वाटर क्राइसिस को प्रमोट करता है। इसके अलावा आप देखोगे फ्रेश वाटर की अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है, कहीं पे हमारी लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर है, मान लो वाटर सरफेस वाटर है, ग्राउंड वाटर भी है, लेकिन वहाँ पे पाइप पाइप की जो सप्लाई है वो हमारी वहाँ पे है नहीं, ठीक है, लोगों तक पहुँच नहीं है, तो लैक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर होने की वजह से हमारी एक्सेसिबिलिटी में प्रॉब्लम होती है, ठीक है। इसके अलावा नेचुरल डिजास्टर, मान लो अर्थक्वेक आ गए, ठीक है, सप्लाई चेन को डिस्टर्ब कर दिया, ड्रॉट आ गए या फ्लड आ गए तो भी सप्लाई चेन को, जो वाटर की सप्लाई है उसको डिस्टर्ब हो कर देता है, तब पर भी हमारी एक्सेसिबिलिटी की प्रॉब्लम होती है। और यदि कन्फ्लिक्ट हो गया, वार जैसे सिचुएशन आ गया, जैसे कि अभी इजराइल और गाजा में देखने को मिल रहे हैं, तो इजराइल और गाजा में वार जैसे सिचुएशन है तो नदर्न जो गाजा के पीपल हैं वो वाटर की अभी एक्सेसिबिलिटी वहाँ पे नहीं हो पा रही, पूरी तरह से ब्लॉक हो गई है। तो ऐसे भी सिचुएशन हम आ सकते हैं मैन मेड जो कन्फ्लिक्ट होती है उसकी वजह से। तो ये सारे मेन रीज़न है कि वर्ल्ड अभी आप देख रहे हो कि वाटर की एक्सेसिबिलिटी और अवेलेबिलिटी दोनों में प्रॉब्लम फेस कर रहा है। ऐसा एस्टिमेट लगाया जा रहा है कि ढाई से तीन बिलियन की जो पॉपुलेशन है वो हमारी, उसके पास सफिशिएंट जो फ्रेश वाटर वो अवेलेबल नहीं है डेली कंजम्पशन के लिए, ठीक है। और अभी हमारे United Sustainable Development Goal six हमारा फोकस करता है कि access of water, fresh water होनी चाहिए, ठीक है, और साफ़ सुथरा वाटर सबके लिए अवेलेबल होनी चाहिए। तो ये सारी प्रॉब्लम है और इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हमारे कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच अपनानी पड़ेगी, सस्टेनेबल वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिस को अपनाना पड़ेगा, वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक को अपनाना पड़ेगा, वाटर कंजर्वेशन हमें करने पड़ेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करना पड़ेगा, इफिशिएंट बनाना पड़ेगा। इसके अलावा कम्युनिटी को कोऑपरेट करके हम इंश्योर कर सकते हैं equitable access and fresh water resources to all people. तो ये रहा दोस्तों आज का वीडियो का डिस्कशन। तो आज के लिए बस इतना ही। आप कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.